Hello everyone, welcome back to my channel Riddhi Official Zone. Live में आज काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही थी, that's why मैं रिकॉर्डेड वीडियो आप लोगों के लिए डाल रही हूँ। बट कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये वीडियो मैं आप लोगों की प्रीमियम पे डाल दूँगी। तो सबसे अच्छा यहाँ पे बेनिफिट ये रहेगा कि आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आप लोग का रिप्लाई ऑन टाइम वहाँ पे कर दूँगी। तो सबसे पहले मेरा आप लोगों के पास ये क्वेरी है कि मेरे पास काफ़ी स्टूडेंट की ये क्वेरी आई जैसे ही आप लोगों के एग्ज़ाम यहाँ पे फिनिश हुए हैं कि मैम फ़िलासफ़ी का जो ये आज का एग्ज़ाम आया था काफ़ी टफेस्ट बोल सकते हैं। और दूसरा बेसिकली ये भी बहुत ज़्यादा बच्चों को यहाँ पे बहुत प्रॉब्लम आई कि मैम आउट ऑफ सिलेबस था, जैसे कि थंबनेल भी आप लोगों ने इसीलिए देखा होगा, तो आउट ऑफ सिलेबस था ये भी आप कह सकते हैं, क्योंकि कुछ क्वेश्चन जो मैंने यहाँ पे देखे उसके बाद जैसे पता चला सेकेंड ईयर से रिलेटेड यहाँ पे मैच होते हैं। कोई गलत नहीं है, बल्कि ये सही है कि आउट ऑफ सिलेबस ही था। आप में से जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट या फिर आप प्रीवियस ईयर उठा के देखेंगे तो ऐसा क्वेश्चन पेपर होपफुली आज तक नहीं बना है। ठीक है, पहला क्वेश्चन देखेंगे एजुकेशन से रिलेटेड ही पूछा गया है, बट होपफुली स्टूडेंट के अकॉर्डिंग अगर यहाँ पे नॉर्मल होता तो एजुकेशन क्या है या फिर वो उसके फॉर्म्स किस तरीके से होते हैं, ये बेसिकली आपके सिलेबस में पूछा गया है। बट यहाँ का क्वेश्चन देखेंगे तो अलग ही रूप से पूछा गया था आप लोगों से। बट जो भी स्टूडेंट डीपली यहाँ पे अच्छे से रीड करके गए होंगे कोई भी टॉपिक को, तो होपफुली वो आंसर को यहाँ पे बना भी पाए होंगे। कमेंट बॉक्स पे बताना क्वेश्चन नंबर वन किसने किया, उसमें से कौन सा क्वेश्चन किया है, एजुकेशन वाला या फिर आइडियलिज्म, जो आप लोगों को बेसिकली यूनिट टू का इंपॉर्टेंट टॉपिक कह सकते हैं। सारे इज्म आप लोगों के इंपॉर्टेंट थे, तो इज्म से लेकर रिलेटेड यानी कि आइडियलिज्म और नेचुरलिज्म से रिलेटेड कुछ ना कुछ जो आपको आता है वो लिखा तो होगा। होपफुली आप में से किसी ने क्वेश्चन पेपर को यहाँ पे छोड़ा नहीं होगा, वो सबसे बड़ा लॉस हो जाता। हार्ड आया है, आउट ऑफ सिलेबस आया है, ये मैटर नहीं करता क्योंकि एग्जामिनर ये सब नहीं देखेंगे और आपके भी यहाँ पे सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम यहाँ पे ये इसी बात की है। तो होपफुली आप लोगों ने सब कुछ यहाँ पे क्वेश्चन अटैच किया होगा। तो यहाँ तो ये पहला क्वेश्चन आप लोगों ने देख लिया। यहाँ पे नेक्स्ट जो आप क्वेश्चन आया था वो अधिवेता फिलोसफी के ऊपर आया था, ये भी आपका सिलेबस का था। नेक्स्ट मैंने भी लास्ट टाइम होपफुली बोला था कि प्रीवियस ईयर से हम लोग को हेल्प ले सकते हैं कि इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन से आते हैं, बट इस बार शायद वो काम नहीं कर पाया क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे थे जो आते ही नहीं, वो भी आए। और आप लोगों के नेक्स्ट कोई भी सिलेबस से बाहर भी कह सकते हैं, पीस एजुकेशन वैल्यू एजुकेशन से अलग से था, तो ये वैल्यू एजुकेशन के ऊपर था, इसमें भी देखेंगे तो एजुकेशन, इसलिए काफ़ी स्टूडेंट का कमेंट आया कि मैम पूरे पेपर में एजुकेशन भर रखा है, लग रहा है भूल गए हैं वो लोग। ऐसा कुछ नहीं है, बल्कि हम लोग बीएड कर रहे हैं तो होपफुली उससे रिलेटेड ही क्वेश्चन पूछे गए हैं कि पीस एजुकेशन क्या होता है, और उसके बाद यहाँ पे एक्स्ट्रा क्वेश्चन अटैच किए हुए हैं। कोर वैल्यू ऑफ बेसिक एजुकेशन भी पूछा गया है। अब बेसिक एजुकेशन की बात आती है भाई, तो ये वाला कौन सा, ये तो आपके सिलेबस में नहीं है, राइट। तो काफ़ी स्टूडेंट को ये वाले क्वेश्चन करने में भी प्रॉब्लम आई होगी, तो ये सेकेंड ईयर में ही आएंगे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो भी यहाँ पर आते हैं। बट बेसिक एजुकेशन आपके कंटेंट में अगर देखेंगे यूनिट वन टू फाइव में किसी में भी टॉपिक में नहीं था।
बुनियादी शिक्षा के बारे में फिर भी उन्हीं स्टूडेंट को अच्छे से पता होगा, लाइक जैसे फिलोसफी में हमने बेसिक एजुकेशन पढ़ा, जैसे आपके कंटेम्प्ररी में था ये, ठीक है, तो कंटेम्प्ररी में भी बेसिक एजुकेशन यहाँ पे जाना जाता है, तो जो स्टूडेंट को वो टॉपिक के बारे में थोड़ा सा पता होगा वही लिख कर आ भी पाए होंगे, जिनको अच्छे से थोड़ा मोड़ा उस टॉपिक का अभी भी पता होगा, ठीक है। एजुकेशनल सोशलॉजी की बात कर लें, ये वाला क्वेश्चन आया हुआ था आप लोगों में, इसमें भी बच्चों को काफ़ी डाउट था कि वो मॉर्निंग में पढ़ के गए। होपफुली यही है कि जो इम्पोर्टेंट नहीं था वो इस बार आया, बट कुछ ऐसे टॉपिक थे जो आप में से काफ़ी स्टूडेंट को प्रॉब्लम कर दी। तो I hope अगर यहाँ पे चॉइसेस होती तो मेरे हिसाब से काफ़ी स्टूडेंट ने बेसिक एजुकेशन किया होगा। और इन दोनों क्वेश्चन में देखेंगे तो अधिवेता फिलोसफी, राइट, इसमें होपफुली जो पढ़ के गया होगा डिटेल में वही है। और पीस एजुकेशन भी अपने उनसे आप लोग बना सकते हैं, नेचुरलिज्म आप लोगों में से काफ़ी स्टूडेंट ने किया होगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एजुकेशन है यहाँ पे, तो आप एजुकेशन की डेफिनेशन लिखने के बाद जिस तरीके से करके कर सकते थे, बट यहाँ पे क्वेश्चन जो पूछा गया है कि जो एजुकेशन है वो आपकी सामाजिक संरचना को किस तरीके से रूपांतरित करती है ये बताना है, और कुछ उदाहरण देने हैं, वो भी प्रेजेंट सिनेरियो यानी कि वर्तमान में इसको किस तरीके से देखा जाता है उसके अकॉर्डिंग आप लोगों को बताना था। तो क्वेश्चन में आंसर कभी कभी मिल जाते हैं क्योंकि हम कोई वो नहीं छोटे हैं, बट हाँ अपने थॉट्स लगा सकते हैं क्योंकि हम यहाँ पे टीचिंग की पढ़ाई कर रहे हैं। तो होपफुली डिफिकल्ट तो था, बट I hope आप में से काफ़ी लोगों ने ट्राई किया होगा। शॉर्ट क्वेश्चन हम लोग देखेंगे तो एम ऑफ एजुकेशन पूछा था, सोशल इक्वालिटी और सोशल स्टेरिफिकेशन, ये भी नहीं था आपके सिलेबस में, राइट। और क्लास एंड कास्ट ये वाले क्वेश्चन पे भी काफ़ी स्टूडेंट को डाउट है कि मैम इसमें से आई हो आप बताइएगा ज़रूर कौन कौन से क्वेश्चन आप लोगों ने अटैम्प्ट करे। बट मेरे हिसाब से ये कि अगर आप लोगों ने क्वेश्चन सारे अटैम्प्ट करे हैं तो वो बहुत अच्छी बात है, वो आपको अच्छे मार्क्स लाने में हेल्प करेंगे, ठीक है। मार्किंग स्कीम में दिक्कत मत कीजिएगा, अगर आपने क्वेश्चन अटैम्प्ट किए हैं तो आपको ईजिली नंबर मिलेंगे, बट जिन भी स्टूडेंट ने यहाँ पे क्वेश्चन को छोड़ा है तो उनको दिक्कत हो सकती है, ठीक है ना। नेक्स्ट अगर देखेंगे मॉडर्नाइजेशन, ये भी आपके था, बट बहुत ऐसे डिफ़िकल्ट पेपर कह सकते हैं कि आपके एग्ज़ाम में यहाँ पे आज कराया गया है, और काफ़ी ऐसे स्टूडेंट होंगे सोच भी नहीं पा रहे होंगे कि क्या है क्या नहीं, बट होपफुली आप लोगों ने क्वेश्चन को अच्छे से रीड किया होगा और बहुत अच्छे से किया होगा। वेरी शॉर्ट के लिए कोई दिखाई शिकायत नहीं आई, क्योंकि एजुकेशन is a bipolar या ट्राइपोलर प्रोसेस, ये मैक्सिमम आप लोगों के शॉर्ट में आता है, पर वेरी शॉर्ट में सिर्फ यहाँ पे नाम पूछ लिया, यानी कि किसने कहा था ये बात, ठीक है, John Dewey I thought is the right answer, ठीक है। और give any two example informal education पूछा है, जो कि आप लोगों के ये कह सकते हैं कि आपने पेपर उठाया होगा तो वेरी शॉर्ट से लगा होगा कि I hope आप आज फिलोसफी का पेपर देने आए हैं, नहीं तो लॉन्ग शॉर्ट में तो काफ़ी स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो गए होंगे कौन सा क्वेश्चन करें कौन सा नहीं। नेशनल इंटीग्रेशन जो कि हर बार ये कह सकते हैं कि मैक्सिमम आप लोगों का लॉन्ग में पूछा जाता है, और इस बार इन्होंने नेशनल इंटीग्रेशन नहीं पूछा, ये थोड़ा सोचने वाली बात है, बट कोई बात नहीं। शांति निकेतन ये आपका प्रीवियस ईयर का ही है। सोशल चेंज के बारे में हो गया, स्वामी विवेकानंद के एम पूछ लिए जो कि लॉन्ग और शॉर्ट में ही पूछा जाता था, बट होपफुली इस बार सारे क्वेश्चन कह सकते हैं कि जो इंपॉर्टेंट थे वो सब आपके वेरी शॉर्ट में डाल दिए। ज्ञान मीमांसा का अर्थ पूछ लिया, N C R T N C N C T, मतलब कह सकते हैं कि कंटेम्प्रेरी के काफ़ी टॉपिक इसमें डाल दिए गए, क्योंकि इसमें सारे इज़्म थे यूनिट टू में, तो होपफुली इसलिए सब ऐड कर दिए गए, या फिर जो भी था मैटर पता नहीं, बट I hope आप लोगों का एग्ज़ाम अच्छा गया होगा। तो फिलहाल मैं आप लोगों को यही रिव्यू दूंगी कि एग्ज़ाम जैसा भी गया फ़िलहाल के लिए चला गया है, अब आप इसके लिए परेशान मत होइए। आप लोगों ने अगर एग्ज़ाम में सारे क्वेश्चन अटैम्प्ट करें तो होपफुली वो आपको काफ़ी हद तक बेनिफिट करने वाले हैं, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं बता देती हूँ, नेक्स्ट पेपर जो आप लोगों का है growing up as a learner, आप उस पर फोकस करिए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात है, मैंने वो आपके टेलीग्राम चैनल पर डाल दिए हैं, नहीं तो मैं आपके साथ अभी भी शेयर कर देती हूँ। और I know काफ़ी स्टूडेंट को ये डाउट रहेगा कि मैम इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करें नहीं करें, कोई बात नहीं, ज़रूरी नहीं है कि आपका पेपर ये वाला इस तरीके से आया तो नेक्स्ट बाकी के जो भी एग्ज़ाम बचे हैं वो भी ऐसे हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। इसको भी आप लोग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट टॉपिक जितने आते हैं बेसिकली पहले उसको कवर अप करिए। और मैं आप लोगों से बोलूँगी इस पेपर से हम लोग ये देख सकते हैं कि पेपर में आने को कुछ भी आ सकता है, तो आप लोग बेसिकली हर एक टॉपिक को डीपली कम से कम उसको पढ़ के जाइए, उसको समझ के जाइए, जिससे आप लोग अपने तरफ से बना के चले जाएँ। बेशक आप उसे ये कह सकते हैं कि हाईलाइट नहीं कर पाएंगे, बट कुछ ना कुछ तो हम लोग लिख सकते हैं। जैसे हम इस क्वेश्चन को ही देख लेंगे तो कितने सारी यहाँ पे आ जाएगी बात कि हम लोग कौन सा करें कौन सा नहीं करें, बट अगर हम यहाँ पे बहुत डीपली सोचेंगे तो हम इजीली इसका कुछ ना कुछ तो लिख ही सकते हैं। और अच्छी बात है कि यहाँ पे शॉर्ट क्वेश्चन था तो बेसिकली हम लोगों को लिखना है, और वैसे भी ज़्यादा सोचने से तो हम लोग ज़्यादा पेज नहीं लिख सकते, बट कोई नहीं, एग्ज़ाम आप लोगों का चला गया है, ये टफ था और कह भी सकते हैं कि काफ़ी टफेस्ट था भी, काफ़ी स्टूडेंट का अच्छा भी गया होगा, क्योंकि जिसने पूरी यहाँ पे अच्छे से रीडिंग करी होगी और जिसको भी ये कह सकते हैं कि कंटेम्प्रेरी के कुछ टॉपिक बहुत अच्छे से पता होंगे तो वो अच्छे से यहाँ पे उन्होंने कर भी लिया होगा, कोई इशू नहीं है। तो मैं चलिए ग्रोइंग अप का आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ, कौन सी यूनिट से कौन सा पढ़ना है। ये मैंने पहले भी शेयर किया हुआ था, बट होपफुली इसका पीडीएफ आप लोग को टेलीग्राम पे मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में, कमेंट बॉक्स पे भी पिन किया हुआ है मैंने। सबसे पहले क्वेश्चन एजुकेशनल टेक्नोलॉजी के ऊपर ही आप लोगों को देखने को मिलेगा, जो कि शिक्षा मनोविज्ञान की परिभाषा इस तरीके से पूछे जाते हैं। तो एजुकेशन साइकोलॉजिकल इंपॉर्टेंट टॉपिक है, मेरी बात अच्छे से ध्यान से सुनना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किस तरीके से आते हैं वो आपको यूनिट वाइज प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन ही देखने को मिल रहे हैं, बट आप लोग टॉपिक पे फोकस करना किस तरीके से कौन सा टॉपिक सबसे ज़्यादा यूनिट में आता है, क्योंकि उससे मिलता जुलता क्वेश्चन कुछ भी बन सकता है, ये मैं आपको पहले ही बोल रही हूँ, ठीक है। दूसरा देखेंगे गिफ्टेड चिल्ड्रन के ऊपर क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो अब उसके चाहे करेक्टरिस्टिक्स हो गया, अरेंजमेंट हो गया, किस तरीके से है, तो अब गिफ्टेड हो टैलेंटेड हो, आप लोगों को सारे टॉपिक पढ़ने हैं। ये आप लोगों का इस यूनिट का नहीं है, होपफुली नीचे मिलेगा, बट होपफुली ये आपके शॉर्ट क्वेश्चन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कह सकते हैं कि मानसिक स्वास्थ्य को बेहतर बनाने के आपको तरीके बताने हैं। एंड then delinquent children यानी अपराधी बालक के बारे में शॉर्ट क्वेश्चन में डायरेक्ट ऐसे पूछ लिया जाएगा। बैकवर्ड चिल्ड्रन के दो कोई भी विशेषताएं बताने, ये आप लोगों के वेरी शॉर्ट के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट है। कोई भी स्टूडेंट जो कि इंटरेस्टेड है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन नहीं मिलेंगे, पर नोट्स में आप लोगों को सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक मिल जाएंगे, उसमें ईजिली क्रैक हो जाएगा। क्योंकि मैंने जो यहाँ पे फिलोसफी के नोट्स दिए थे, होपफुली उन, उन स्टूडेंट के मेरे पास मैसेज आए हैं कि मैम पेपर उसके अकॉर्डिंग हो गया, क्योंकि अगर हम टॉपिक पे फोकस करते हैं तो होपफुली हमारे मिलता जुलता हम पेपर में क्वेश्चन को क्रैक कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे इंडिविजुअल डिफरेंसेस यानी कि व्यक्तिगत विभिन्नताओं के दो कारण, ये भी वेरी शॉर्ट के हिसाब से ही है। नेक्स्ट देखेंगे एजुकेशन साइकोलॉजी, जो कि आपके एग्जाम में पूछा गया था, तो भी एक क्वेश्चन आया था कि आपको बताना था कि शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षा के क्षेत्र में मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों एवं निष्कर्षों का प्रयोग करना है, तो वो क्या होगा। ठीक है, और इंडिविजुअल डिफरेंस देखिए आप दोबारा रिपीटेड हुआ है, तो इस वाले इन दोनों टॉपिक को आप लोग कर सकते हैं यूनिट वन में। एजुकेशन साइकोलॉजी, गिफ्टेड टैलेंटेड या फिर डेलिक्वेंट चिल्ड्रन, इनमें से कोई एक दिखने वाला आपको, और इंडिविजुअल डिफरेंसेस आप लोगों के एग्जाम में आने वाले हैं। ठीक है, बाकी एजुकेशन साइकोलॉजी के ऊपर किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं या आप लोग क्वेश्चन अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं। ठीक है, यूनिट वन का इंपॉर्टेंट है, खासकर ये कि what is the relation between education और साइकोलॉजी, जो कि आप लोग के एग्जाम में काफ़ी हद तक आप लोगों को देखने को मिलने वाले हैं। और नेक्स्ट यहाँ पे एक्सेप्शनल चिल्ड्रन यूनिट वन में ये बोल सकते हैं, होपफुली बहुत इंपॉर्टेंट है यूनिट, इसको स्किप मत कीजिएगा। मैंने कहा था एक्सेप्शनल चिल्ड्रन, गिफ्टेड चिल्ड्रन, सब कुछ आता है इसमें, और इनमें से एक दिखेगा भी, उनके करेक्टरिस्टिक्स और प्रॉब्लम्स बताना है किस तरीके से इनकी यहाँ पे समस्या को, प्रॉब्लम को दूर किया जाता है। तो ये लॉन्ग क्वेश्चन के लिए इस तरीके से ही क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, बैकवर्ड चिल्ड्रन के ऊपर यहाँ पे देख लीजिए क्वेश्चन पूछा गया है, और ये शॉर्ट क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है, रिपीट होता ही है। होपफुली अगर ये आपको शॉर्ट में नहीं दिखा तो वेरी शॉर्ट में पूछ लेगा, तो होपफुली आप लोग इस क्वेश्चन को करिएगा ज़रूर, स्किप मत कीजिएगा। यूनिट टू की बात करूँ तो यूनिट टू में अडोलसेंस एक टॉपिक आएगा। वैसे तो आप लोगों के बहुत टॉपिक है, बट अडोलसेंस ही ये मैक्सिमम पूछे जाते हैं। तो इस टॉपिक को आपको अच्छे से करना है, इस टॉपिक को पूरा अच्छे से कवर अप करना है। अब अडोलसेंस के क्वेश्चन यहाँ पे देख लीजिए तो उसके विशेषताएं पूछी हैं, या फिर यहाँ पे पूछा गया है कि किशोर अवस्था में सामाजिक विकास लिखने हैं, कि उसके दौरान क्या क्या विकास होते हैं, क्या क्या डेवलपमेंट होते हैं, वो बताने हैं, शॉर्ट क्वेश्चन में था। और ह्यूमन डेवलपमेंट के बारे में पूछा था, उसके स्टेजेस के बारे में, और यहाँ पे पियाजे की थ्योरी बतानी थी। ठीक है, फिर देखेंगे एडोलसेंस ही पूछा है, क्या क्या समस्या होती है फॉर शॉर्ट क्वेश्चन, और प्रॉब्लम्स ही पूछी हैं, इमोशनल चेंजेस, मतलब ओवरऑल देखोगे तो एडोलसेंस के चेंजेस ही पूछे हैं। किस तरीके से क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ही है, काफ़ी हद तक बेनिफिट करेंगे आप, इस तरीके से अपनी प्रिपरेशन कर लीजिए। और नीचे यूनिट थर्ड देखेंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको स्किप मत करना। थ्योरीज आपकी काफ़ी ज़्यादा पूछी जाएंगी, इसको बिल्कुल मत करना। क्वेश्चन दिखेंगे चाहे वो according to Thorndike, Pavlov, Kohler, Skinner या लेविन, इनमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो सबसे ज़्यादा आते हैं, पहले तो आपको लर्निंग करना है क्योंकि इसकी हेडिंग ही वही है, तो ये आपका पूछा भी जाता है कि सीखने का आपका सिद्धांत क्या है, प्रोसेस प्रक्रिया क्या है। ठीक है, नेचर ऑफ लर्निंग, यानी कि आपको एक टॉपिक उठाना है लर्निंग एंड इसके बारे में meaning, definition and process, nature सब कर लीजिए। उसके बाद कभी कभी क्वेश्चन इस तरीके से ऐड होता है लॉन्ग क्वेश्चन में कि what is learning, discuss any world learning theory. जैसे मैंने आपको बताया कि थ्योरी आई है सबकी अलग अलग, सबने अपनी अपनी थ्योरी दी है। ठीक है, तो उनकी थ्योरी पता होनी चाहिए और उसके एजुकेशन इम्प्लीकेशन, यानी कि आपको पूरे बताने हैं कि शैक्षिक अधिगम सिद्धांत के बारे में। फैक्टर अफेक्टिंग लर्निंग एक टॉपिक जो कि शॉर्ट क्वेश्चन में डायरेक्ट पूछा जाता है।
स्किनर की थ्योरी, ठीक है, स्किनर की थ्योरी बतानी है जो उन्होंने की थी, काफ़ी स्टूडेंट को नहीं है। मैं आपको बोलूँगी अगर आप टाइम दे रहे हैं तो आज आप लोग के पास टाइम है, आप थ्योरी कर सकते हैं। कल बेसिकली आप लोग पूरा कंटेंट कहाँ पे कर सकते हैं, या ये भी कर सकते हैं कि पहले बाकी आप कंटेंट कर लो, क्योंकि बाकी सब आप इजीली कवर अप कर लेंगे। थ्योरी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोगों में से जो भी स्टूडेंट ने यूनिट थर्ड कंप्लीट कर ली तो एक लॉन्ग क्वेश्चन आप कह सकते हैं इजीली क्रैक कर लेंगे और शॉर्ट भी इजीली हो जाएगा लर्निंग। और एक कोई भी आप लोगों को उसकी थ्योरी पूछेंगी, अब चाहे वो पैवलोव की थ्योरी हो या फिर थॉर्नडाइक की हो, ठीक है। तो यूनिट थर्ड मत स्किप कीजिए, क्वेश्चन देख लीजिए किस तरीके से पूछे जाते हैं, या फिर ये बोलिए कि थ्योरी कोई भी कंप्लीट कर लीजिए, जैसा भी आए आप उसे लिख सकते हैं। यूनिट फोर की बात करूँ, इसमें था वो क्वेश्चन वे टू इम्प्रूविंग वाला जो कि यूनिट वन में ऐड हो गया था, बट नो इशू, आप लोग कर सकते हैं। मेंटल हेल्थ के ऊपर क्वेश्चन आता है तो इसमें डिफेंस मैकेनिज्म बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इसमें आपके यहाँ पे शॉर्ट क्वेश्चन का जो मैंने बताया था, माल एडजस्टमेंट की मीनिंग पूछी गई थी, वेरी शॉर्ट का क्वेश्चन है ये। और ये वाला तो मैंने बताया था कि इंपॉर्टेंट ही है, बहुत बार रिपीट है, मैंने एक बार लिखा है और एक बार लॉन्ग क्वेश्चन में आया था मेंटल हेल्थ के बारे में, रोल ऑफ टीचर की किस तरीके से वो मेंटेन कर सकती हैं, ठीक है, उनकी क्या भूमिका है वो बतानी है। एंड then mental hygiene और मेंटल हेल्थ के बीच में डिफ्रेंशिएट पूछा गया था। ये तो रहा यूनिट फोर। यूनिट फाइव की बात बोलूँ तो इसमें सिर्फ यहाँ पे इंपॉर्टेंट है वो है आपका पर्सनैलिटी, खुद में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पर्सनैलिटी का टॉपिक उठाइए, क्वेश्चन देखेंगे तो उसका सबसे पहले आपको प्रिपेयर करना है पर्सनैलिटी, यानी कि व्यक्तित्व से आप क्या समझते हैं, उसके नेचर और करेक्टरिस्टिक्स बताइए, या फिर आप प्रिपेयर करिए। देन आपको उसकी पर्सनैलिटी यानी कि उसकी थ्योरीज करनी है। बेसिकली तीन चार चीज़ें आप लोगों को पर्सनैलिटी के ऊपर करना है। यूनिट थ्री और यूनिट फाइव को मत स्किप करो, दो लॉन्ग क्वेश्चन ईजिली क्रैक हो जाएंगे बहुत ईजिली। एडोलसेंस भी आएगा नो डाउट। जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए हैं इनमें से ही मिलेंगे, किस तरीके से क्वेश्चन आते हैं, इसलिए टॉपिक इंपॉर्टेंट भी बता रही हूँ। टॉपिक पे फोकस करो, अपने खुद के नोट्स प्रिपेयर करो, शॉर्ट नोट रफ नोट बनाओ, ज़्यादा पढ़ने का टाइम नहीं है, उस चीज़ों को समझो। बट रफ नोट का मतलब कि आप लोग किस तरीके से वो वाला टॉपिक आएगा तो क्या क्या लिखने वाले हैं और क्या क्या डायग्राम बनाने वाले हैं, वो वो रफ नोट बना लो, आपको बेनिफिट करेंगे, ठीक है। वेरी शॉर्ट में पूछा गया था पर्सनैलिटी ट्रेट क्या होता है, यानी कि व्यक्तित्व के शील गुण का अर्थ बताना है। यूनिट सिक्स की बात बताऊं तो इंटेलिजेंस और क्रिएटिविटी आप लोगों के इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट तो सभी हैं क्योंकि हर एक यूनिट से आता है, बट अगर आप में से काफ़ी स्टूडेंट को दिक्कत है तो आप कोई भी पांच यूनिट कर सकते हो, कोई डाउट नहीं है क्योंकि आपके पास चॉइसेस होते हैं। क्रिएटिविटी आएगा लॉन्ग क्वेश्चन में क्योंकि चॉइसेस में भी दिखेगा। इमोशनल इंटेलिजेंस के बारे में पूछा जाता है। क्रिएटिविटी के मेजर का क्वेश्चन आया था लॉन्ग क्वेश्चन में देखें तो लॉन्ग क्वेश्चन में आप लोग कर सकते हैं। इंटेलिजेंस के बारे में और उसके डेवलपमेंट के बारे में पूछा गया है, ठीक है। इंटेलिजेंस के क्वेटेंट क्या होता है, उसको कैसे मेजर किया जाता है, वो सब वेरी शॉर्ट का देख लीजिए किस तरीके से क्वेश्चन आए थे, यानी कि इंटेलिजेंस के कितने टाइप्स होते हैं, एब्स्ट्रैक्ट इंटेलिजेंस का हो गया, तो आप लोग इस तरीके से, और ये सबसे इंपॉर्टेंट है तो अगर आपने यूनिट सिक्स में देखा तो इंटेलिजेंस टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि long short very short easily crack करवा देगा आपका। तो यूनिट सिक्स में इन सारे टॉपिक को कर लीजिए, कोई भी डाउट हो तो बताइएगा और कोशिश कीजिएगा। बाकी नोट्स में मैं आपको सब कवर अप करके दे रही हूँ, अगर किसी को लेना है तो आप व्हाट्सएप पे यहाँ पे टेक्स्ट करके पूछ सकते हैं, स्क्रीन पर नंबर आप लोगों को दिख रहा होगा। और जो भी डाउट है आप मुझे कमेंट कीजिए। बाकी नेक्स्ट वीडियो पे आप लोगों से मिलती हूँ। Thank you for watching.